नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि HIMACHAL PRADESH की साप्ताहिक पत्रिका है। तो गिरिराज पत्रिका का मार्च महीने का ये पार्ट फोर है जो हम डिस्कस कर रहे हैं। हर एक क्वेश्चन जो है वो डिटेल से डिस्कस किया जाएगा। अब देखिए, पार्ट फोर की पहले मैं इंट्रोडक्शन थोड़ी सी दे देता हूँ। पार्ट फोर में बहुत सारा बजट आया था, यानी कि सारी की सारी पत्रिका बजट से भरी हुई थी। तो बजट के तो हम दो पार्ट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो बहुत डिफिकल्टी थी नए क्वेश्चन निकालना, परंतु जो भी नए क्वेश्चंस कहीं कोई आर्टिकल से कहीं कहीं से बने हैं वो सारे मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन से अभी हम स्टार्ट करते हैं। हर एक क्वेश्चन जो है थोड़ा सा पॉइंट टू पॉइंट याद रखने लायक है, इस बार डाटा है थोड़ा सा, तो वो सारा ध्यान रखें। पहले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं in which of the following district of Himachal Pradesh PGI satellite centre being setup. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के किस जिले में पीजीआई सैटेलाइट सेंटर स्थापित किया जा रहा है। देखिए, HIMACHAL PRADESH के HIMACHAL PRADESH के ऊना जिले में, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। HIMACHAL PRADESH के ऊना जिले में जो है वो पीजीआई सैटेलाइट सेंटर जो है वो स्थापित किया जा रहा है। इसके अलावा थोड़ा सा डिटेल में मैं अगर आपको बताऊं तो इसी आर्टिकल में ये दिया गया था, जहां से ये क्वेश्चन है कि HIMACHAL PRADESH में छः मेडिकल कॉलेज हैं जो सरकारी क्षेत्र में है, एक मेडिकल कॉलेज निजी क्षेत्र में है यानी कि प्राइवेट क्षेत्र में है। एक बिलासपुर के कोठीपुरा में एम्स है। एम्स कहाँ पर है? बिलासपुर के कोठीपुरा में जो है वो एम्स है। अब देखो, एम्स की पहले फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, पीजीआई की भी फुल फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। एम्स का पूरा नाम होता है All India Institute of Medical Science. तो एम्स का पूरा नाम पता चल गया कि All India Institute of Medical Science जो है इसका पूरा नाम होता है। ये बिलासपुर के कोठीपुरा में है। पीजीआई की अगर हम बात करते हैं तो पीजीआई का पूरा नाम होता है पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट। अब जैसे कि पीजीआई चंडीगढ़ है तो पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट चंडीगढ़ जो है इसका पूरा नाम हो जाएगा। ऐसे इसको इसको जो है वो post post graduate institute of medical education and research बोलते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये पीजीआई के बारे में पता चल गया, एम्स के बारे में पता चल गया, आपको पता चला कि HIMACHAL PRADESH में छः मेडिकल कॉलेज हैं जो सरकारी क्षेत्र में है, एक निजी क्षेत्र में है। HIMACHAL PRADESH में बहुत सारी योजनाएं चला जा, चलाई जा रही हैं हेल्थ हेल्थ के लिए जो फील्ड है वहाँ पर, जैसे कि सहारा योजना हो गया, तो ध्यान रखना कि सहारा योजना जो है वो हेल्थ से संबंधित है। हिम केयर योजना हो गया, हिम केयर योजना भी जो है वो हेल्थ से संबंधित है और इनके क्रियान्वयन के लिए जो है नौ सौ करोड़ रुपए की जारी राशि जो है वो जारी की गई है, ये ध्यान रखें। तो बस इतना काफ़ी है यहाँ से ध्यान रखने के लिए, जो बेसिक बेसिक चीज़ें आपने जानी। हाँ, यहाँ से ध्यान रखें कि डिस्ट्रिक्ट शिमला के चमियाना में, चमियाना एक जगह है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट शिमला के चमियाना में एक सुपर स्पेशलिटी संस्थान भी स्थापित किया जा रहा है। तो सुपर स्पेशलिटी संस्थान डिस्ट्रिक्ट शिमला के चमियाना में स्थापित किया जा रहा है।
अगला क्वेश्चन देखें, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोलते हैं what is Himachal Pradesh rank in, in rank in India in terms of sustainable development goal. ये कौन से ईयर की बात की जा रही है, ईयर मैंने मेंशन नहीं किया यहाँ पर, परंतु ईयर जरूर ध्यान रखें। ईयर है ये 2020-2021, 2020-21 का डाटा यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो 2020-21 में अगर हम बात करते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में ऑल ओवर इंडिया में अगर HIMACHAL PRADESH का रैंक कितना रहा है, तो वो रहा है हिमाचल का सेकंड रैंक, ऑप्शन बी सही आंसर है। यहाँ से थोड़ी सी जानकारी पहले जानिए। बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH का सेकंड रैंक रहा है, तो पहला भी जरूर रहा होगा किसी का, पहला जो है वो केरल का रैंक रहा है। केरल का पहला रैंक 2020-21 के एसडीजी गोल में, एसडीजी इंडेक्स में, और हिमाचल का दूसरा स्थान। यहाँ पर यह भी दिया गया था कि HIMACHAL PRADESH जो है वो फ्रंट रनर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल प्रोग्रेस में। अगर नीति आयोग की मेजरमेंट के अनुसार बात की जाती है तो हिमाचल जो है वो फर्स्ट रनर अप है, रनर अप है। एसडीजी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है यहाँ पर अलग अलग गोल जो है वो रखे गए हैं, जैसे कि पॉवर्टी से रिलेटेड हो गया, जीरो हंगर हो गया, गुड हेल्थ को लेकर हो गया, एजुकेशन को लेकर हो गया, जेंडर इक्वलिटी हो गया। तो इसमें इस तरह के बहुत सारे गोल रखे गए हैं। अब इसमें नंबरिंग रैंक दिया जाता है, स्कोर दिया जाता है। तो स्कोर में देखिए जिसको पूरा 100 में से 100 मिलता है वो होता है अचीवर, और जिसको 65 टू 99 मिलता है वो होता है फ्रंट रनर। 65 टू 99 मिलता है वो होता है फ्रंट रनर, और पर जिसको 50 टू 64 मिलता है वो होता है परफॉर्मर, 50 टू 64 वाला परफॉर्मर होता है, और 0 टू 49 वाला एस्पिरेंट होता है। अगर हम बात करें कि हिमाचल को क्या किसी गोल में जो है वो 100 में से 100 मिले हैं, देखो हिमाचल के संदर्भ में ऐसा है कि HIMACHAL PRADESH को जो है वो अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी में जो है वो 100 में से 100 मिले हैं स्कोर। तो यहाँ पर हुआ हिमाचल जो affordable and clean energy sustainable development goal number 7 है उसमें हिमाचल को 100 में से 100 मिले हैं। और इस इसी तरह अगर हम नो पॉवर्टी में बात करते हैं तो 80 नंबर, अस्सी, 80 स्कोर जो है हिमाचल का रहा है। अगर हम जीरो हंगर में बात करते हैं तो 52 हिमाचल का रहा है। एजुकेशन में बात कर लेते हैं तो क्वालिटी एजुकेशन में 74 स्कोर हिमाचल का रहा है। अब 74 रहा है तो HIMACHAL PRADESH जो है वो फ्रंट रनर की श्रेणी में आता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि सारा डाटा ये पूछा जाए, परंतु फिर भी एक बार अगर आपने पढ़ा होगा तो आप ज़रूर जो है इसको जो है वो exam में सॉल्व कर पाएंगे कैसे ना कैसे कर कर। आगे बोलते हैं total outlay of 2023-2024 budget of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि 2023-24 का जो बजट था HIMACHAL PRADESH का, उसका कुल परिव्यय कितना था।
हमने बजट की सीरीज डिस्कस की, परंतु उसमें ये क्वेश्चन छूट गया जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, तो यहाँ पर कवर हो रहा है। बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH का जो बजट है उसका टोटल जो आउटले है वो है 53,413 करोड़, तिरपन हज़ार चार सौ तेरह तेरह करोड़ जो है वो इसका पूरा जो है वो क्या है, आउटले है। अब ये अलग अलग सेक्टर में अलग अलग तरह से है, कैसे है ये, किस विभाग को कितना दिया गया ये पता होना चाहिए आपको। तो आप ध्यान रखें यहाँ से कि स्वास्थ्य विभाग को जो है वो तीन हज़ार एक सौ उनतालीस करोड़ रुपया मिला है, पिछली बार दो हज़ार सात सौ बावन करोड़ रुपया मिला था। लोक निर्माण विभाग जिसको पब्लिक वर्क डेवलपमेंट डिपार्टमेंट बोल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट बोलते हैं, उसको छः हज़ार तीन सौ छियालीस करोड़ रुपया मिला, पिछली बार इसको चार हज़ार तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपया मिला था। सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा हो गया आपका जिसको आप सोशल सिक्योरिटी कहते हैं, उस पर दो हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा, पिछले साल एक हज़ार तीन सौ करोड़ रुपया खर्च किया गया था। शिक्षा के क्षेत्र में बात कर लेते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्षेत्र है, तो इसके ऊपर आठ हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपया जो है वो खर्च किया जाएगा, पिछली बार आठ हज़ार चार सौ बारह करोड़ रुपया खर्च किया गया था। ग्रामीण ग्रामीण विकास जिसको रूरल डेवलपमेंट बोलते हैं, इसमें एक हज़ार नौ सौ सोलह करोड़ रुपया जो है वो खर्च किया जाएगा, पिछली बार जो था एक हज़ार छः सौ बासठ करोड़ रुपया जो था वो खर्च किया गया था ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग में। और अगर हम बात करते हैं कि कृषि, बागवानी और पशुपालन पर कितना खर्च किया जाएगा, तो एक हज़ार नौ सौ बयालीस करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा इस बार, पिछली बार जो था ये एक हज़ार पाँच सौ बानवे करोड़ था। और अगर हम बात करते हैं यहाँ से कि अनुसूचित जाति विकास कार्यक्रम के लिए कितना है, तो दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ जो है वो अनुसूचित जाति कार्यक्रम के लिए है, पिछली बार ये दो हज़ार चार सौ करोड़ था। अगर हम जनजाति की बात करते हैं तो जनजाति के लिए आठ सौ सत्तावन करोड़ है, पिछली बार ये आठ सौ छप्पन करोड़ था। तो ये आप यहाँ से ध्यान रखें कि किस किस तरह से किस किस डिपार्टमेंट को कितना है, ये सारा आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। जहाँ जब मैं पीडीएफ डालूंगा, लास्ट पिछली बार की जो फरवरी की पीडीएफ थी ना, वो मैंने कंपाइल करके सारे फरवरी के पार्ट एक ही पीडीएफ में कंपाइल कर दिए थे और वो TELEGRAM पर अपलोड कर दी थी, तो वो भी आपको मिल गई होगी होपफुली, तो वहाँ से भी आप हेल्प ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी, हमारे पास क्या पूछते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं how much subsidy will be given for construction of fish ponds to increase income of farmers. तो बोलते हैं कि किसानों की इनकम, जिसको लेकर हमेशा चर्चा रहती है कि किसानों की इनकम को दोगुना कर दिया जाएगा, किसानों की इनकम को बढ़ा दिया जाएगा, तो बोलते हैं कि किसानों की आय को बढ़ाने के लिए मछली तालाबों के निर्माण के लिए कितनी सब्सिडी दी जाएगी। बजट में प्रोविज़न किया गया कि मछली तालाबों के लिए जो है, जहाँ पर तालाब होंगे मछलियाँ पाली जाएंगी, उसके लिए सब्सिडी दी जाएगी। वो सब्सिडी होगी अस्सी प्रतिशत। ऑप्शन डी सही आंसर है। मतलब सौ रुपया अगर आपका खर्चा आता है तो अस्सी प्रतिशत आपको सब्सिडी मिल जाएगी, बीस प्रतिशत जो है आप खर्च करेंगे अपनी जेब से। ये इस तरह से बड़े इजीली आप समझिए। अब देखो HIMAchal PRADESH में बहती हैं पाँच नदियाँ। पाँच नदियाँ जब HIMAchal PRADESH में बहती हैं, जिसमें ब्यास, सतलुज, रावी, यमुना, चिनाब, ये सारी आ जाती हैं। तो HIMAchal PRADESH में मत्स्य पालन को लेकर मत्स्य के क्षेत्र में जो है वो बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। तो इसी को जो है वो आगे बढ़ाने के लिए HIMAchal PRADESH सरकार ने क्या किया, HIMAchal PRADESH सरकार ने कहा कि निजी क्षेत्र में, निजी क्षेत्र में अगर बोलते हैं कि निजी क्षेत्र में अगर 20 हेक्टेयर नए मत्स्य पालन जो है तालाबों का निर्माण किया जाएगा, बोले कि कितने में, 20 हेक्टेयर जो न्यू फिश पॉन्ड्स होंगे वो कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे प्राइवेट सेक्टर में, और इनमें सब्सिडी भी दी जाएगी, 80% सब्सिडी जो है वो दी जाएगी, ये कहा गया। मत्स्य पालन क्षेत्र की क्षमता को बढ़ाने के लिए 120 नई ट्राउट इकाइयों का निर्माण भी किया जाएगा। ट्राउट आपको पता है मछली का प्रकार है, तो 120 नई ट्राउट जो ट्राउट इकाइयां हैं वो स्थापित की जाएंगी और 5 लघु बायोफॉइल मत्स्य पालन इकाइयां स्थापित की जाएंगी, 2 ट्राउट हैचरीज होंगी, 3 मछली फीड मिलें होंगी और एक बर्फ संयंत्र भी स्थापित किया जाएगा। अब देखो आपको लगता होगा कि मछली ये जो है ये बिजनेस बहुत कम है, परंतु आप जानिए कि HIMAchal PRADESH में लगभग 12,000 परिवार ऐसे हैं जो विभिन्न जलाशयों, नदियों, तालाबों इत्यादि से मछली पकड़ने व पालने का कार्य करते हैं। 12,000 परिवार बहुत होते हैं। इस क्षेत्र में युवाओं, युवा वर्ग के लिए जो है वो स्वरोजगार के काफ़ी अवसर हैं, ये उन्नत हो रहे हैं। तो 2023-24 में जो है वो 500 युवाओं को स्वरोजगार के अवसर जो है ये प्रदान करेगा, ये भी कहा गया। तो ये आप ध्यान रखें सारा मछलियों के बारे में जो इम्पोर्टेंट था मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। जो सब्सिडी है वो 80% है, 20 हेक्टेयर जो नए प्राइवेट सेक्टर में फिश फार्म स्थापित किए जाएंगे उनकी बात कही गई है, तो ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following institution provides assistance to Himachal Pradesh in tourism sector. तो बोलते हैं कि इनमें से कौन सा संस्थान ऐसा है जो HIMAchal PRADESH को पर्यटन क्षेत्र में जो है वो सहायता प्रदान करेगा। HIMAchal PRADESH में पर्यटन की बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। कांगड़ा को कहा गया कि हम पर्यटन कैपिटल भी जो है वो बना देंगे, परंतु पर्यटन के लिए पैसा कहाँ से आएगा? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी ने कहा कि हम जो है वो सहायता प्रोवाइड करवाएंगे। तो इसमें किस तरह से कहा गया एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा, टूरिज्म डेवलपमेंट स्कीम है, कॉम्प्रिहेंसिव टूरिज्म डेवलपमेंट स्कीम है जो प्रिपेयर की गई है, जिसकी कॉस्ट जो है वो 1311 करोड़ है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के माध्यम से जो है कांगड़ा, हमीरपुर, कुल्लू, शिमला, मंडी अन और, और भी बहुत सारे ज़िले हैं जहां पर जो है वो हेरिटेज साइट्स हैं, उनके सौंदर्यकरण के लिए, उनका इको टूरिज्म जो हमारा कॉन्सेप्ट है यहाँ का, इको टूरिज्म के लिए जो है ये, ये पैसा जो है वो लगाया जाएगा, या फिर आप कहिए कि पर्यटन सुविधाओं के लिए जो है वो कार्य योजना बनाई गई है।
तो ये ध्यान रखिए एक हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ रुपया है एशियन डेवलपमेंट बैंक के लिए रखा गया, ये देगा कांगड़ा, हमीरपुर, कुल्लू, शिमला, मंडी और और भी जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जो है ये खर्च होगा। और इसी तरह का हमने एक और क्वेश्चन पढ़ा था कि HIMACHAL PRADESH में युवाओं को पर्यटन एवं हॉस्पिटलिटी जो आतिथ्य क्षेत्र है वहाँ पर कौशल विकास के लिए जो है एक उत्कृष्ट केंद्र एक्सीलेंस सेंटर भी स्थापित किया जा रहा है, जो कि वाकना घाट में किया जा रहा है। ये हम पढ़ चुके हैं, वाकना घाट का हम बजट में, बजट की पीडीएफ बजट में पढ़ चुके हैं, जो मिशन एलाइड में हम दो पार्ट दो पार्ट हम बजट के डिस्कस कर चुके हैं। तो वो दो पार्ट काफ़ी डिटेल से डिस्कस हुए हैं, उनमें सिक्सटी सेवेंटी परसेंट बजट आपने कवर कर लिया है, एक आध पार्ट और आएगा और उसमें जो है वो आपका फिनिश हो जाए। बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं कि जब Himachal Pradesh public service commission paper करवाएगा तो बजट से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे और हमने दो पार्ट्स ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला आपका बजट का अगर आता है। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या बोलते हैं, लास्ट टाइम भी डिस्कस हुआ था, इस बार फिर से गिरिराज पत्रिका में आया था तो फिर से हम डिस्कस कर रहे हैं। बोलते हैं it has been decided to provide rupees six hundred for school dress to all the students till which age which class. तो बोलते हैं किस कक्षा तक के सभी विद्यार्थियों को स्कूल ड्रेस के लिए जो है वो छः सौ रुपया उपदान जो है वो मिलेगा, छः सौ रुपये की सहायता जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी ताकि वो बच्चे जो है वो ड्रेस ले सकें। इसमें कोई भी कास्ट की लिमिट नहीं रखी गई है। पहले रखा गया था कि जनरल के बच्चों को नहीं मिलेगा, वो लिमिट हटा दी गई, अब सभी बच्चों को जो है ये छः सौ रुपया मिलने वाला है। देखिए पहली से आठवीं कक्षा तक के लड़के हो गए, लड़कियां हो गई, उन सभी को जो है स्कूल वर्दी के लिए छः सौ रुपया प्रति विद्यार्थी मिलेगा। और इससे जो है वो क्या होगा, इससे जो है लगभग लगभग मानिए कि जो HIMACHAL PRADESH है, HIMACHAL PRADESH के पाँच दशमलव पच्चीस लाख विद्यार्थी जो हैं वो लाभान्वित होंगे। परंतु कौन सी क्लास के बच्चे लाभान्वित होंगे ये पूछा गया है। अब तो देखिए पहली से लेकर आठवीं क्लास तक के फर्स्ट टू एट्थ, मैंने लास्ट टाइम हमने अलग फॉर्मेट में डिस्कस किया था क्वेश्चन, परंतु इस बार अलग है। पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चे जो हैं वो यहाँ से लाभान्वित होने वाले हैं। ज़रूर ध्यान रखें कि पहली से आठवीं तक के बच्चे में, और ये जो पैसा होगा, वर्दी का जो पैसा होगा, ये राशि जो है वो विद्यार्थी अथवा उनकी माता के बैंक खाते में जो है वो डेबिट की जाएगी। उनके माता के बैंक। इस तरह के फैसले क्यों लिए जाते हैं? इस तरह के फैसले इसलिए लिए जाते हैं ताकि जो पेरेंट्स होते हैं उनके ऊपर बर्डन होता है थोड़ा सा कि अगर हम छः सौ छः सौ रुपया ड्रेस पर खर्चेंगे, दिहाड़ी मजदूरी वाले लोग हैं, तो उनके बर्डन को जो है वो कम करने के लिए ये कहा गया है। तो पाँच दशमलव पच्चीस लाख बच्चे लाभान्वित होंगे। फर्स्ट टू एट्थ क्लास के बच्चे जो हैं वो यहाँ से लाभान्वित होने वाले हैं, ये भी ध्यान रखें। और साथ में आप ये भी ध्यान रखें कि मदर जो होंगी, मदर के बैंक अकाउंट में जो है ये पैसा जाएगा। स्कूल की जब बात हुई है ना, तो Rajiv Gandhi government model day boarding school खोलने की बात भी कही गई है, जो हम बजट में पढ़ चुके हैं, परंतु अभी रिवाइज कर लेते हैं।
HIMAchal PRADESH में जो है वो प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में जो है वो Rajiv Gandhi government model day boarding school जो है वो खोले जाएंगे। कौन से school? Government Rajiv Gandhi government model day boarding school खोले जाएंगे। इसमें प्री प्राइमरी से बारहवीं तक की शिक्षा सुविधाएं जो हैं प्रोवाइड करवाई जाएंगी। इंडोर आउटडोर स्टेडियम होंगे जैसे बच्चे खेल सकें, जैसे पानी में जो स्विमिंग पूल वगैरह होते हैं उसका प्रावधान किया जाएगा। तो 300 करोड़ रुपया जो है वो इसमें प्रावधान जो है वो किया गया है, या फिर 300 करोड़ रुपया जो है वो यहाँ पर खर्च किया जाएगा। तो ये स्कूल से रिलेटेड क्वेश्चन हो गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। अगला क्वेश्चन भी हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, परंतु इस टाइम अलग फॉर्मेट में है। बोलते हैं which of the following is executing agency of Songtong hydro electric project. तो बोलते हैं सोंगटोंग परियोजना को एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी कौन सी है। गिरिराज पत्रिका में क्यों आया था ये मैं पहले ये बता। देखो, एक बैठक हुई, मुख्यमंत्री की बैठक हुई, जिस बैठक को मुख्यमंत्री लीड कर रहे थे, इन्होंने कहा कि ये जो सोंगटोंग परियोजना है इस परियोजना को जुलाई 2025 तक जो है पूरा किया जाए, ये निर्देश किए दिए गए। उन्होंने कहा कि इस परियोजना के लिए वर्ष 2012 में निविदा जारी की गई थी, लेकिन विभिन्न कारणों से जो है वो निर्माण कार्य जो था वो विलंब होता गया, देरी पे देरी होती गई, तो परियोजना पूरी नहीं हो सकी। अब इसको जो है वो 2025 जून तक जो है पूरा करने के लिए कहा गया है। कहा गया है कि जो भी समस्याएं बीच में आ रही हैं उन समस्याओं को जल्दी से सॉल्व किया जाए और ये परियोजना जो है वो एग्जीक्यूट की जाएगी HIMACHAL PRADESH power corporation limited के द्वारा। ऑप्शन सी HPPCL जो है वो सही आंसर है। कितने मेगावाट की परियोजना है? 450 मेगावाट की परियोजना है। 450 मेगावाट की परियोजना है। कहाँ पर स्थित है? किन्नौर जिले में स्थित है। कौन से नदी पर बनी हुई है? तो सतलुज नदी बेसिन पर जो है वो बनी हुई है, बनेगी या फिर। और साथ में अगर ये परियोजना पूरी हो जाती है तो इस परियोजना के पूरे होने से वार्षिक ईयरली अगर हम बात करते हैं तो वो ए one thousand five hundred seventy nine, one thousand five hundred seventy nine million unit विद्युत का जो है वो उत्पादन होगा और इससे जो है वो राज्य में लगभग एक हज़ार तीन सौ, एक हज़ार तीन सौ करोड़ का विद्युत आवंटन जो है वो होगा। और परियोजना के अगर समयबद्ध तरीके से इसको कार्यान्वित किया जाता है तो 250 करोड़ रुपए की बचत जो है वो हो जाएगी और राजस्व पर 156 करोड़ रुपए की ब्याज उपलब्ध जो है वो होगी, ये भी ध्यान रखें। इससे प्रदेश को कुल एक हज़ार सात सौ, सात सौ छः करोड़ रुपए का जो है वो लाभ होने वाला है। और HIMAchal PRADESH सरकार ने अब कहा है कि 2025 तक जो है इसको पूरा कर दो जल्दी से जल्दी। बाकी टारगेट तो आपको पता है कि पहले कहते थे कि 2025 तक जो है हम हिमाचल को ग्रीन एनर्जी स्टेट बना देंगे, परंतु जब बजट आया तो बजट में क्या कहा गया, बजट में ये कहा गया कि HIMACHAL PRADESH को जो है इकतीस मार्च 2026 का टारगेट जो है वो रखा गया है और कहा गया है कि 500 मेगावाट सौर ऊर्जा क्षमता की परियोजनाएँ जो है आरंभ करने का लक्ष्य जो है वो रखा गया है, जिससे जो ग्रीन एनर्जी है उसको बढ़ावा मिल सके, ग्रीन स्टेट बनने की ओर जो है हिमाचल आगे बढ़। अब देखो जो बजट था ना इस बार का, उसमें क्या किया गया, देखो हर बार बजट आता है तो नई स्कीमें आती हैं। इस बार तेरह नई स्कीमें जो था वो जो था वो लॉन्च की गई हैं। तो ये जो थर्टीन नई स्कीमें लॉन्च की गई हैं, योजनाओं के नाम ज़रूर पता होने चाहिए आपको। जैसे कि Rajiv Gandhi Rajiv Gandhi government model day boarding school है, जो कि हर एक विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में खोले जाएँगे। तीन सौ करोड़ रुपए का टारगेट यहाँ पर रखा गया है। मुख्यमंत्री सुखाश्रय कोष है, जो 101 करोड़ रुपए से जो है वो बनाया गया है। ठीक है, इसमें अभी आपको पता है बेसहारा जो लोग हैं उनको सहायता मिलेगी, जिसमें बच्चे, बच्चों को रहने के लिए अच्छी सुविधाएँ दी जाएँगी, इस तरह से है। और मुख्यमंत्री विधवा एवं एकल नारी आवास है, तो इसमें विधवाओं और जो एकल नारियाँ हैं उनको जो है वो सुविधाएँ दी जाएँगी, उनकी सहायता की जाएगी। और साथ में जो है वो इसमें देखो लोन वगैरह का प्रोविज़न भी किया गया है, जो आवास के लिए एक दशमलव पाँच करोड़ रुपया लोन देने की बात कही गई, एक दशमलव पाँच लाख रुपया देने, लोन देने की बात कही गई है बनाने के लिए, जो हमने पढ़ रखा है डिटेल में। मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना है, जिसमें जो है वो पढ़ाई के लिए एक परसेंट की जो इंटरेस्ट रेट होगा उस पर जो है वो एक एक परसेंट रेट पर जो है लोन दिया जाएगा एजुकेशन के लिए, ताकि एजुकेशन जो है वो पूरी कर सकें, कोई भी एजुकेशन से वंचित ना रहे। और मुख्यमंत्री विद्यार्थी जो सुरक्षित बचपन अभियान है ये भी चलाया गया है। तो ये क्यों चलाया गया है, नाम से पता चल रहा है बच्चों का एक्सप्लॉयटेशन ना हो, बच्चों का बचपन जो है वो सुरक्षित रहे, वो बचपन को एंजॉय कर सकें, ये इसलिए चलाया गया है। कृषि विकास हेतु हिम उन्नति योजना जो है वो चलाई गई है। तो अगर हम हिम हिम उन्नति योजना की बात करते हैं तो ये हिम उन्नति योजना जो है हमने पढ़ा था कि क्लस्टर बेसिस पर जो है वो बनाए जाएँगे और एग्रीकल्चर डेवलप एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए जो टेक्निक यूज़ की जाएँगी। और दुग्ध क्षेत्र में हिम गंगा योजना चलाई गई है। ये तो पता है आपको कि दुग्ध क्षेत्र में जो जो मिल्क प्रोड्यूसर हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा। मिल्क का परचेज, मिल्क के लिए जो है अलग अलग तरह के जो प्रोसेसिंग प्लांट हैं उनको सेटअप किया जाएगा। मिल्क फार्मर की इन, इनकम इंक्रीज हो उसको इंश्योर करने की कोशिश की जाएगी। साथ में ही मुख्यमंत्री लघु दुकानदार योजना है, तो मुख्यमंत्री लघु दुकानदार योजना में क्या किया जाएगा, शॉपकीपर ट्रेडर जो होंगे उनको 50% सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। इंटरेस्ट जो जो होगा यहाँ पर जो उनका ऋण होता है, ऋण पर जो लगने वाला ब्याज है उसका 50% तक का उप, उप, उपदान देने की बात जो है वो कही गई है। ये लघु दुकानदार में दुकानदारों की सहायता के लिए 50% सब्सिडी समझिए आपकी लोन पर दी जाएगी। मुख्यमंत्री ग्रीन कवर योजना है, तो ये जो ग्रीन कवर योजना है ये भी इम्पोर्टेंट है।
ग्रीन कवर योजना में जो है ये कहा गया है कि पौधारोपण किया जाएगा, नए पौधे लगाए जाएंगे और एक छोर से पौधारोपण कर पूरी पहाड़ी को जो है वो ग्रीन कवर प्रदान किया जाएगा, तो इसको ग्रीन कवर नाम दिया गया। मुख्यमंत्री सड़क एवं रख रखाव योजना है, तो मुख्यमंत्री सड़क एवं रख रखाव योजना जो है इसमें कहा गया है 200 करोड़ रुपया जो है वो खर्च किया जाएगा। नाम से पता चल रहा है सड़कों के रख रखाव को लेकर बात कही गई है, 200 करोड़ रुपया जो है यहाँ पर खर्च किया जाएगा। और अगली है राजीव गांधी स्वरोजगार योजना। इसमें भी कहा गया है कि मुख्यमंत्री जो राजीव गांधी स्वरोजगार योजना है इसमें 50% सब्सिडी प्रोवाइड करवाई जाएगी एलिजिबल सेक्शन जो होगा उनको ई टैक्सी परचेज करने के लिए। उसी तरह सद्भावना योजना भी है एक, तो सद्भावना योजना में का क्या कहा गया है, सद्भावना योजना में जो पेंडिंग केसेस हैं अलग अलग ट्रेडर्स के, मैन्युफैक्चरर्स के, होलसेलर्स के, रिटेलर्स के, उनको जो है वो जल्दी से जल्दी सेटल किया जाएगा, ये कहा गया है। और उसके बाद है मुख्यमंत्री रोजगार संकल्प योजना, तो मुख्यमंत्री रोजगार संकल्प सेवा, तो ये जो मुख्यमंत्री रोजगार इस तरह की योजना बनाई गई है, इसमें क्या कहा गया है, कहा गया है कि इस योजना के तहत अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी यूथ को। तो ये सारा आपने थोड़ी थोड़ी जो जितनी भी तेरह नई योजनाएं, थर्टीन नई योजनाएं चलाई गई हैं उनके बारे में जान लिया। आप कुछ भी योजना तेरह में से तेरह आ जाए आप पीछे नहीं रहेंगे आंसर करने। एक क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे, लास्ट टाइम गिरिराज पत्रिका में ही हमने डिस्कस किया था, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था इस क्वेश्चन को लेकर। तो क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताइए और जो आंसर मैंने बताया है उसी को मान के चलिए, बिल्कुल कन्फ्यूजन मत रखिए। बोलते हैं कि recently Sujanpur famous Holi festival inaugurated by chief minister Sukhvinder Singh Sukhu, it is an. बोलते हैं कि सुजानपुर का जो होली का मेला होता है वो किस लेवल का मेला है, क्या वो डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट है, नेशनल है, इंटरनेशनल है? जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, मैंने डिटेल में आपको वहाँ पर बताया है। TELEGRAM पर अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से सर्च करना at the rate all exam thirty one. Telegram पर आपको सारी पीडीएफ्स, सारी नोटिफिकेशंस, हर एक चीज़ मिल जाती है जो exam में आपकी हेल्प करती है। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching.